हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Indopathshala में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख नदी बांध। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which is the most highest dam in India? Bharat का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Tehri dam. Tehri बांध भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है। और इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये जो टिहरी डैम है ये दो नदियों के संगम पर बना है, भागीरथी और भिलांगना नदी, ठीक है। और ये जो टिहरी डैम है ये उत्तराखंड में है और इसकी जो ऊंचाई है वो 260.5 मीटर है और इसका जो वाटर फ्लो होता है दिल्ली, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि इसका जो सिचुएटेड है ये उत्तराखंड में है और भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर है। तो नेक्स्ट चलते हैं हम, इसको थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं उत्तराखंड कहाँ पर है। तो यहाँ पे ये मैप आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो इंडिया का मैप है, यहाँ पर उत्तराखंड आपको दिख रहा होगा और आपको सारे स्टेट्स इंडिया में कहाँ कहाँ लोकेटेड हैं इसको आपको ध्यान में रखना चाहिए, ताकि आप जो जियोग्राफी के क्वेश्चंस करते हैं, जब डैम के क्वेश्चन या तो फिर पीक या फिर हिल्स के क्वेश्चन करेंगे तो आपको ईजिली याद हो जाएगा कहाँ से कौन सी रिवर फ्लो होती है। तो यहाँ पे हमें उत्तराखंड देखना था, उत्तराखंड यहाँ पे है और यहीं पे क्या है, टिहरी डैम है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Bhakra Nangal dam, ठीक है। यहाँ पे देखिए गुरुत्वीय लगा है, मतलब ग्रेविटी जिसमें हो, तो ऊंचा तो हो ही प्लस ग्रेविटी हो। और अगर सिर्फ ऊंचा पूछा जाए तो वो टिहरी डैम हो जाएगा और अगर गुरुत्वीय लग जाए तो वो हो जाएगा भाखड़ा नांगल डैम। और वैसे ये भाखड़ा नांगल काफ़ी लोगों को पता भी होगा, लेकिन आपको मैं बताती हूँ कि ये जो भाखड़ा नांगल है ये दो dams हैं, ठीक है। बोला एक ही साथ जाता है लेकिन ये दो डैम हैं। जैसे भाखड़ा कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में है और नांगल कहाँ पे है, पंजाब में है। और दोनों ही कौन सी नदी पे है, ये सतलुज नदी पे है, ठीक है, सतलुज नदी पे है। और अगर फिट में इसकी बात करें तो ये 740 फीट है और मीटर में 255 मीटर है, ठीक है। और इसी के पास इसका एक जल संग्रह होता है जिससे एक झील बनती है, एक लेक का फॉर्मेशन होता है जिसका कि नाम है गोविंद सागर लेक, ठीक है। कौन सा लेक है, गोविंद सागर लेक। और ये भाखड़ा हिमाचल प्रदेश और नांगल कहाँ पे है, पंजाब में है, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, अभी हमने डिस्कस किया था जो सबसे ऊंचा जो डैम है वो है कौन सा, टिहरी डैम, जो कि कहाँ पे पड़ता है, ये पड़ता है उत्तराखंड में। फिर ये जो भाखड़ा नांगल डैम है ये भाखड़ा हिमाचल प्रदेश और नांगल कहाँ पे है, पंजाब में, ठीक है। और नाथपा झाकरी ये भी हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ये डैम है एक, ठीक है। और इधर हम देख लेते हैं थोड़ी सी लोकेशन किसकी, उत्तराखंड की, हिमाचल प्रदेश की और पंजाब की। तो देखिए यहाँ पे उत्तराखंड पड़ता है, उसके ऊपर हिमाचल प्रदेश और यहाँ पे पंजाब, हिमाचल प्रदेश के नीचे पंजाब। तो यही तीनों जगह की हमने अभी डैम की बात की है, तो यहाँ पे मैंने आपको लोकेशन भी दिखा दिया। I hope आपको अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number three, which dam is longest? कौन सा बांध सबसे लंबा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Hirakud dam is the longest dam in India. अब इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। अब जैसे देखिए, ये जो हीराकुंड डैम है इसकी जो टोटल लेंथ अगर पूछी जाए तो वो 26 किलोमीटर है, है ना, 25.8 है ऑलमोस्ट, अगर कह दे तो 26 किलोमीटर हो गया। और लेकिन अगर मेन जो डैम है, मेन डैम मुख्य बांध की बात करें तो 4.8 किलोमीटर है। और ये डैम जो है वो कौन सी नदी पर है? तो वो है महानदी पर, ठीक है। कौन सी नदी पे? महानदी पर। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है ये डैम? ये है उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी टाइम पूछा गया है। अब हम इसको मैप में देखेंगे आगे। क्वेश्चन नंबर फोर है, सलाल बगलिहार दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चिनाब नदी पर स्थित है। और ये कहाँ पर है ये तीनों परियोजनाएं? ये तीनों जल विद्युत परियोजनाएं हैं जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चिनाब नदी पे। और ये जल विद्युत परियोजनाएं कहाँ पे हैं? जम्मू एंड कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उरी और तुलबुल परियोजना कौन सी नदी पर है? तो उरी और तुलबुल परियोजना ये है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, झेलम नदी। झेलम नदी पर उरी और तुलबुल परियोजना है। और ये भी कहाँ पर है? ये भी कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में है। अभी हमने पिछले देखा सलाल दुलहस्ती परियोजना कहाँ पर थी? जम्मू एंड कश्मीर में, जो कि थी चिनाब नदी पे। और उरी और तुलबुल परियोजना कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। कहाँ पे, किस नदी पे? झेलम नदी पे, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो सलाल, ठीक है, सलाल कहाँ है? चिनाब नदी पे। दुलहस्ती भी इधर ही है। तो इस तरीके से ये कहाँ पे है? ये ये एरिया तो जम्मू एंड कश्मीर का है ना। इस तरीके से यहाँ पे आपको मैप में भी दिख रहा होगा। अब हम नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, रानी लक्ष्मीबाई बांध या जिसको कि राजघाट बांध भी कहते हैं, ये कहाँ पर सिचुएटेड है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बेतवा नदी पे, ठीक है। ये कहाँ पर पड़ता है? ये रानी लक्ष्मीबाई जैसा कि नाम से पता चल रहा होगा, झांसी, झांसी कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। तो ये है उत्तर प्रदेश में। और कहाँ पे, कौन से डिस्ट्रिक्ट में? ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। बेतवा नदी पे रानी लक्ष्मीबाई बांध या फिर राजघाट बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिहंद बांध कहाँ पर है? तो ये कौन सी नदी पर है? तो ये ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, रिहंद बांध रिहंद नदी पर है और ये भी उत्तर प्रदेश में है, ठीक है।
और अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि ये देखिए, ये बॉर्डर शेयर करती है ये डैम कहाँ पे, यूपी और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पर है और इसे एक आर्टिफिशियल लेक बनता है, ठीक है। और उसका नाम क्या है, गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। इस डैम से एक आर्टिफिशियल लेक बनता है जिसका कि नाम है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, मतलब सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक ऑफ इंडिया है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। और ये किससे बनती है, रिहंद डैम से बनती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए यहाँ पे है उत्तर प्रदेश, ठीक है, यहाँ बीच में मध्य प्रदेश के ऊपर में उत्तर प्रदेश है और यहीं पे क्या है, यहाँ पे रिहंद डैम होता है और गोविंद वल्लभ पंत सागर झील भी है यहाँ पे कुछ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको मैप में भी हो गई और ऐसे भी ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर का, गांधी सागर बांध कौन सी नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंबल नदी पर स्थित है। और ये कहाँ पर है? ये है मध्य प्रदेश में। और एक और डैम है जैसे कि इंदिरा सागर डैम, ये कहाँ पे है, कौन सी नदी पर? ये भी मध्य प्रदेश में है और नर्मदा नदी पर है, ठीक है। इंदिरा सागर डैम की बात करें तो वो भी नर्मदा नदी पर है और गांधी सागर बांध की बात करें तो वो चंबल नदी पर है। और अगर बाण सागर परियोजना की बात करें तो वो सोन नदी पर है, कहाँ पर? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये इतनी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। क्वेश्चंस तो आपको करवाए ही जा रहे हैं, साथ में ये जो बॉक्स में आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी जाती है ना, ये चीज़ भी आपको उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितने की क्या है क्वेश्चन है। तो सब सब आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध कौन सी नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंबल नदी पर स्थित है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इनकी लोकेशन कहाँ पर है, तो ये राजस्थान में है। जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है? राजस्थान में। और इंदिरा सागर कहाँ पर है? वो मध्य प्रदेश में, जैसा कि हमने पिछले देखा था। और एक दो बार आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपके माइंड में पूरा अच्छे से फिट हो जाए। क्वेश्चन नंबर टेन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि सरदार सरोवर बांध कौन सी नदी पर स्थित है और कहाँ पर है? तो सरदार सरोवर बांध ये नर्मदा नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये गुजरात में स्थित है सरदार सरोवर बांध, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी आपको पता ही होगा, ठीक है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो मूर्ति है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, उसी के पास में है ये, नर्मदा नदी पर स्थित है सरदार सरोवर डैम। और एक और जो परियोजना है जिसका कि नाम है उकाई और काकरापारा परियोजना, ये कहाँ पर है? ताप्ती नदी पर है और ये भी कहाँ पे है? गुजरात में है। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो आपको मैं दे रही हूँ वो सब भी आपको ध्यान में रखनी है और बाकी जो क्वेश्चन है वो तो आपको ध्यान रखनी ही है, ठीक है।
अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, कोयना बांध या कोयना डैम कौन सी नदी पर है और ये कहाँ पर है? तो इसका कोयना बांध इसका सबसे इजी है क्योंकि कोयना नदी पर ही कोयना डैम स्थित है और इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कोयना, ठीक है। और ये कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है, ठीक है। और 1863 में इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, बनाया गया था। और ये जो कोयना नदी है, आपको सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि कोयना नदी कौन सी है, तो ये कृष्णा नदी की क्या है, उपनदी है, ठीक है। और एक और परियोजना है जायकावाड़ी परियोजना, ठीक है। जायकावाड़ी परियोजना वो गोदावरी नदी पर स्थित है, ठीक है। ये पूछा गया है क्वेश्चन, इसलिए इसको इंक्लूड किया हुआ है कि जायकावाड़ी परियोजना कौन सी नदी पे है, गोदावरी नदी पर, और ये कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। अब हम देख लेते हैं next question, question number twelve, Thein बांध किस नदी पर स्थित है? तो थीन बांध ये है रावी नदी पर, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, रावी नदी। और इसको देख लेते हैं, पंजाब एंड जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पर स्थित है ये थीन बांध। क्या कहाँ पर है? पंजाब एंड जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पे है। और इसका जो अनदर नेम है थीन परियोजना का या थीन बांध का, रणजीत सागर बांध, ठीक है। रणजीत सागर बांध इसका एक और नाम है, या तो थीन बांध पूछता है तो कंफ्यूज करने के लिए रणजीत सागर बांध भी पूछ दे, तो आपको दोनों नाम इसके ध्यान में रखने हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी नंबर का, मैथन या फिर तिलैया दोनों बांध ये कौन सी नदी पर स्थित हैं और कहाँ पर हैं? ये दोनों इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। तो मैथन और तिलैया बांध ये दोनों ही बराकर नदी पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और ये कहाँ पर स्थित है? ये झारखंड में स्थित है, ठीक है। मैथन और तिलैया बांध झारखंड में स्थित है और कौन सी नदी पर है? ये बराकर नदी पर स्थित है। थोड़ा सा इसका अजीब नाम है, लेकिन इसको आप सुनेंगे बार बार तो याद हो जाएगा। इसको हम मैप में देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या है, झारखंड आपको पता है यहाँ पर पड़ता है बिहार के नीचे, ठीक है। बिहार के नीचे यहाँ पे झारखंड पड़ता है, यहाँ पे कुछ, यहाँ पे बिहार के नीचे झारखंड पड़ता है, यहीं पे बराकर नदी बहती है और यहीं पे क्या है, मैथन और तिलैया बांध है। Tilaiya dam and Maithon dam Jharkhand में है, कौन सी नदी पे? बराकर नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, Idukki dam on which river? Idukki बांध किस नदी पर स्थित है और कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पेरियार नदी। पेरियार नदी पर स्थित है इडुक्की डैम और ये कहाँ पर है? ये केरल में स्थित है और ये लॉन्गेस्ट आर्क डैम है। आर्क क्या होता है, जैसे आपको पता होगा ना कि आप मैथ वगैरह में चांप लगाते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे करके, ऐसे करके वो जो चांप वगैरह आप लगाते हैं, किसी भी मतलब रचना वगैरह करते हैं ट्रायंगल या किसी चीज़ के, तो वैसे ही करके उसी शेप में, आर्क शेप में ये है इडुक्की डैम में, ठीक है। इडुक्की डैम कहाँ पे है? केरल पे, केरल में और पेरियार नदी पे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है।
अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा ये कंबाइंड फॉर्म में है कि कावेरी नदी पर कौन सा डैम है और कृष्णा नदी पर कौन सा डैम है और इनकी लोकेशन भी देख लेते हैं, ठीक है। तो कावेरी नदी पर है शिवसमुद्रम डैम जो कि है कर्नाटक में, और कृष्णा सागर डैम भी है जो कि है कर्नाटक में। मेट्टूर, मेट्टूर ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये काफ़ी क्वेश्चन पूछा गया है कि ये कौन सी नदी पर है। तो मेट्टूर डैम जो कि तमिलनाडु में पड़ता है और जो कि है कावेरी नदी पे, ठीक है। तो क्या क्या है आपको ध्यान में रखना है कि शिव समुद्रम कहाँ पे है, कावेरी नदी पे कर्नाटक में, कृष्णा सागर कर्नाटक में है और कावेरी नदी पर। मेट्टूर डैम कहाँ पे है, तमिलनाडु में, कर्ना-, कावेरी नदी पे, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान होगी। और अब कृष्णा नदी की बारी आती है, तो कृष्णा नदी पे भी जो जो डैम्स बने हैं उनको हम देख लेते हैं। जैसे कि नागार्जुन सागर परियोजना है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों की संयुक्त परियोजना है और जो कि कौन सी नदी पर सिचुएटेड है वो है कृष्णा रिवर पे, ठीक है। नेक्स्ट है श्रीशैलम बांध। श्रीशैलम बांध ये कहाँ पर है, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। और कौन सी नदी पर है ये, कृष्णा नदी पर है। नेक्स्ट है अलमट्टी डैम, ये कहाँ पर है, ये भी कर्नाटक में है और ये कौन सी नदी पर है, कृष्णा नदी पे, ठीक है। एक बार फिर से इसको रिवाइज करते हैं हम लोग। कावेरी नदी पे कौन कौन से डैम हैं, शिवसमुद्रम, कृष्णा सागर और मेट्टूर। और शिवसमुद्रम कहाँ है, कर्नाटक में, कृष्णा सागर कहाँ है, कर्नाटक में, मेट्टूर कहाँ है, तमिलनाडु में। और ये तीनों ही कौन सी नदी पर सिचुएटेड है, कावेरी रिवर पे। और अगर बात करें कृष्णा नदी पे, तो कृष्णा नदी के कौन-कौन से जो परियोजनाएं हैं उनके नाम है नागार्जुन सागर परियोजना, श्रीशैलम परियोजना और अलमट्टी डैम, ठीक है। ये तीनों ही कहाँ पर है, कृष्णा नदी पे सिचुएटेड है। अब हम इनकी लोकेशंस देखते हैं। नागार्जुन सागर कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की बॉर्डर पे। और श्रीशैलम कहाँ है, आंध्र प्रदेश में। अलमट्टी डैम कहाँ है, कर्नाटका में। ये तीनों ही कृष्णा नदी पे लोकेटेड है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको फिगर में देख लेते हैं। जैसे कि कृष्णा नदी पे है, यहाँ आपको जूम करके दिख रहा होगा, यहाँ पे नागार्जुन सागर दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको और भी बता देती हूँ, जैसे ये जो कोयना हमने देखा था महाराष्ट्र में, यहाँ नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पे, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा नदी पर है, ठीक है। इस तरीके से आपको दिख रहा होगा। गोदावरी नदी पे क्या है, जायकवाड़ी वाली, और हीराकुंड परियोजना किस पे है, महानदी पर है, ये हमने देखा था उड़ीसा में, है ना। ये चीज़ रिहंद ये यहाँ उत्तर प्रदेश में है। इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यहाँ पे हमने देखा था राणा प्रताप सागर, गांधी सागर, तो ये सब चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। काकरापारा ये हमने गुजरात में देखा था ताप्ती नदी पर। तो ये सब आप पिछला बैक करके इसको एक बार और देखेंगे तो आपको ये पूरा अच्छे से याद हो जाएगा, ठीक है।
सलाल परियोजना देखा था, चिनाब नदी, ठीक है। ये सब आपको एक बार और बैक करके क्वेश्चंस देखेंगे, फिर आप इसको मैप को देखेंगे तो ये आपको और अच्छे से माइंड में फिट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं, जैसे कि सबसे पुराना डैम अगर पूछा जाए तो वो है कलनई डैम, जो कि है तमिलनाडु में, और कौन सी नदी पे है? कावेरी नदी पे, ठीक है। कलनई डैम है जो कि तमिलनाडु में है, कावेरी डैम पे, कावेरी नदी पे है, और ये सबसे पुराना, सबसे ओल्डेस्ट डैम इन इंडिया है, is Kallanai dam which is in Tamil Nadu on Kaveri river. Panchet dam कहाँ पे है? पंचेत डैम है ये दामोदर नदी पर झारखंड में है। इसके पहले हमने दो और पढ़े थे, तिलैया नदी, तिलैया और मैथन, ये दोनों ही बराकर नदी पर थे और कहाँ पे थे? झारखंड में थे। बैक करके आप देखिएगा। और कलपोंग परियोजना ये अंडमान एंड निकोबार में है, और नाथपा झाकरी परियोजना ये हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। इसके पहले हमने जो भाखड़ा नांगल देखा था तो भाखड़ा कहाँ पे था? हिमाचल प्रदेश में था। नांगल कहाँ था? पंजाब में। दोनों ही सतलुज रिवर पे थे, ठीक है। और तेलंगाना, तेलंगाना का भी देख लेते हैं, पोचमपाद या फिर इसका नाम है रामसागर बांध, ये दोनों एक ही हैं, इनके अनदर नेम्स हैं। तो ये है गोदावरी नदी पे, और गोदावरी नदी पे एक और हमने देखा था जायकवाड़ी, जायकवाड़ी जहाँ महाराष्ट्र में है, और ये कौन सी नदी पर था? गोदावरी नदी पे। तो इसी तरीके से रामसागर बांध या पोचमपाद बांध ये कहाँ पर है, किस नदी पे? ये तेलंगाना में है, गोदावरी नदी पे। फिर है नेक्स्ट निज़ाम सागर बांध। निज़ाम सागर बांध कौन सी नदी पे है? मंजीरा नदी पे। कहाँ पे? तेलंगाना में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको फैक्ट ध्यान में रखने हैं। अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं, जैसे कि प्रथम जल विद्युत संयंत्र पूछा जाए तो वो दार्जिलिंग में है। कहाँ पे है? दार्जिलिंग में, ठीक है। और फर्स्ट जीआई टैग भी दार्जिलिंग को मिला था, ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट है फरक्का बैराज। फरक्का बैराज कौन सी नदी पे है? गंगा नदी पे। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। फरक्का बैराज कहाँ पे है? गंगा नदी पे, वेस्ट बंगाल में। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब ये क्वेश्चन आपके लिए है, question for you, on which river Srisailam dam is located? किस नदी पर श्रीशैलम बांध स्थित है? इसका करेक्ट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। और इस क्वेश्चन का आंसर वैसे मैंने बताया हुआ है इस वीडियो में, और इस वीडियो को आप दो से तीन बार ज़रूर देखेंगे और उसको कॉपी पे नोट डाउन भी ज़रूर करेंगे, ताकि आपको अगर कहीं पे भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो उसको अच्छे से माइंड में क्लियर हो सके। Thank you so much for watching this. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।